नैनिताल उधन सिहन अगर में लोगसभा सीट से भाजपा के प्रत्याशी अजय भट ने एतिहासिक चीत हासिल की है। वहीं अजय भट ने कहा कि एंडिये की सरकार बन रही है और प्रधान मंत्री मोदी के नेतरत्वों में भारत की तीसरी आर्थिक शक्ती बने। दूसरी बार सांसत चुने जाने के बाद प्रमाण पत्र लेने रूद्रपूर की बगबाडा मंडी में बने मतगलना इस्थाल पर पहुँचे। इस दोरान अजय भट का भाजपा कारेकरताओं ने जोरदार स्वागत किया। साथ ही कारेकरताओं ने विजय जुलूस भी निकला। नवनिर्बाचित सांसत भट ने कहा कि प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी के प्रती जनता के इसनेह और कारेकरताओं की मेहनत की वजह से यह जीत मिली है। देश में अंडिये के निराशा जनक परिणाम आने पर उन्होंने कहा कि यहाँ देश हमारा है और सभी लोग भाईचारे से मिलकर रहे। रुद्रपूर से मुकेश मंडल की खास रिपूर्ट। मोदी जी के प्रती है और हमारे कारेकरताओं की कड़ी मेहनत है और जनता का अपार और अटूर्ट इसनेह मोदी जी के प्रती है। इनके कारण से दुबारा से मुझको इस सेत्र में काम करने का अउसर मिला है। मैं आभारी हूँ पूरी जनता का, अपने सेत्र की जनता के और अपने कारेकरताओं का। मैं ये आस्वासन देता हूँ, ये विश्वास दिलाता हूँ कि जो भी कारी मुझे सौपा जाएगा, उस पर मैं खरा उतरने की कोशिश करूँगा.